हेलो स्टूडेंट, मैं शाइन लूथरा। आज हम करेंगे क्लास नाइन की मैथ्स का chapter number three coordinate geometry की एक्सरसाइज थ्री पॉइंट टू, जिसका फर्स्ट क्वेश्चन है write the answer of the each of the following question. So हमें इन क्वेश्चंस के क्या देने हैं, आंसर करने हैं। तो फर्स्ट है हमारा what is the name of the horizontal and the vertical line draw to the determine position of any point in the Cartesian plane. अब जो हमें बताना है, जो हमारा कार्टेशियन प्लेन था, यानी कि कार्टेशियन प्लेन कोई भी चीज़ प्लेन हो सकती है, आपकी नोटबुक भी हो सकती है। अब इसके ऊपर जो हमारी वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल लाइन थी वो हमें क्या बता रही थी, जो हमारी लाइन थी जो वो हमें क्या दिखा रही थी, जो हमारी X axis and Y axis. देखो हमारी जो ये दो लाइन थी वर्टिकल एंड हॉरिजॉन्टल लाइन, तो ये जो थी हमारी एक्स एक्सिस थी और ये हमारी वाई एक्सिस, यही हमने देखा था इंट्रोडक्शन वीडियो में, ठीक है। What is the name of the each part of the plane form by these two lines. अभी जो दो लाइंस है इसके अंदर जो ये पार्ट्स बन रहे थे, फोर पार्ट्स, इनको क्या कहते हैं, इनको बोलते हैं क्वाड्रेंट, ठीक है। ये सब क्या थे, क्वाड्रेंट हैं ये। Write the name of the point where these two lines intersect. अब जहाँ पे ये दो लाइन इंटरसेक्ट कर रही थी उसको क्या कहते हैं, ओरिजिन कहते हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा question number first. Question number second देखते हैं। See figure 3.14 and write the following. हमें ये फिगर देखना है और इन क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। तो पहले बताना है the coordinates of B. B का जो है हमें सिर्फ कोऑर्डिनेट बताना। कोऑर्डिनेट क्या था, जिसमें हमारी सिर्फ y की वैल्यू आती है। तो हमने देखना है यहाँ पर B, coordinate of B, coordinate of, देखो यहाँ पे हमें कुछ नेम दे रखे हैं, जैसे ये x है, ये y है, यहाँ पे L M B H E G C, ये सब हमें नाम दे रखे हैं। लेकिन हमें क्या पूछा है, कोऑर्डिनेट ऑफ बी पूछा है, यानी कि सिर्फ हमें y पूछा है। तो यहाँ पे कोऑर्डिनेट ऑफ बी अगर हम देखें, यहाँ पे ये हमारा आ रहा है माइनस फाइव और इसको अगर हम देखें तो ये हमारा आ रहा है टू। तो कोऑर्डिनेट में हमारा जो है वो x और y दोनों आता है, ठीक है। अब वो हो, ये भी हो सकता है कि x हमारा माइनस नेगेटिव हो या y हमारा नेगेटिव, दोनों में से कोई भी नेगेटिव हो सकता है या दोनों वो पॉजिटिव भी हो सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि वो दोनों नेगेटिव ही हों, दोनों नेगेटिव भी हो सकते हैं, दोनों में से कोई एक नेगेटिव भी हो सकता है, दोनों पॉजिटिव भी हो सकते हैं। तो जो हमें b का हमें पॉइंट दिया, अगर हम इसमें देखें तो हमारा जो ये y है ये हमारा पॉजिटिव है और x हमारा इसमें नेगेटिव है। तो ये हमारा कोऑर्डिनेट है। कोऑर्डिनेट में x और y दोनों आते हैं, तो हम यहाँ लिख देंगे minus five and two. Second है द कोऑर्डिनेट ऑफ सी। अब देखो फिर से कोऑर्डिनेट है, यानी कि x और y दोनों बताने हैं। द कोऑर्डिनेट ऑफ सी, तो सी हमारा इधर आ रहा है, तो इधर हमारा जो एक्स पे आ रहा है वो पॉजिटिव फाइव है और ये हमारा वाई माइनस फाइव है, ठीक है। तो फाइव और माइनस फाइव, तो फाइव और माइनस फाइव लिख देंगे। थर्ड है the point of identity by the coordinate minus three and minus five. अब माइनस थ्री और माइनस फाइव पे जो पॉइंट आ रहा है वो हमें बताना है। तो माइनस थ्री जो है वो हमारा इधर आ रहा है और माइनस थ्री हमारा इधर भी आ रहा है, ये हमारा माइनस थ्री है और ये हमारा माइनस फाइव है, ये हमारा माइनस थ्री है। और अगर हम देखें माइनस थ्री और माइनस फाइव, क्योंकि देखो माइनस वाले हमारे इधर हैं और माइनस वाले हमारे नीचे हैं, तो यहाँ पे अगर हम देखें माइनस थ्री, तो ये हमारा आ रहा है माइनस थ्री और ये हमारा आ रहा है माइनस फाइव, तो ये दोनों आखिर कहाँ पे मिल रहे हैं, ये ई पे। तो ये जो है इसका वो पॉइंट हो जाएगा ई, ठीक है। <clears throat> The point identified by the coordinate two and minus four. अब फिर से कोऑर्डिनेट मतलब एक्स और वाई दोनों, टू और माइनस फोर का आ रहा है हमारा, तो देखेंगे टू आ रहा है, ये माइनस फोर जी पे आ रहा है हमारा ये। एब्सीसा, एब्सीसा मतलब सिर्फ x, the abscissa of the point D. तो पहले हम पॉइंट डी देखेंगे कहाँ पर है, ये हमारा डी है। तो हमें एब्सीसा बताना है, एब्सीसा यानी कि सिर्फ एक्स, तो एब्सीसा पे क्या आ रहा है, एक्स पे सिर्फ सिक्स आ रहा है, तो यहाँ पे आ जाएगा six. The ordinate, the ordinate of the point H, ordinate मतलब सिर्फ वाई, वाई कौन सा, माइनस का थ्री। तो पहले हम एच देख लेते हैं, एच ये रहा और माइनस थ्री, एच पे अगर हमें देखना है तो हमारा जो है ये सिर्फ वाई बताना है, तो इस पे तो माइनस फाइव और माइनस थ्री आ रहा है, तो ये हमारा एक्स की लाइन का है, ये हमारा वाई का है, क्योंकि हमें सिर्फ क्या बताना है, ऑर्डिनेट बताना है, तो ऑर्डिनेट सिर्फ वाई होता है, ये हमारा वाई के लाइन पे बना हुआ तो माइनस थ्री आएगा। The coordinate the point L, यानी कि एक्स और वाई दोनों, एल देख लेते हैं कहाँ पर है, एल हमारा जो है वो इधर है, ये रहा एल। अब एल जो है वो हमारा सीधा बना हुआ है ऐसे, यहाँ पे पॉइंट दे रखा है, यानी कि ये ज़ीरो होगा और फाइव, क्योंकि यही दोनों जो है इसी लाइन के ऊपर आ रहे हैं, यानी कि ज़ीरो और ये फाइव होगा। देखो बिल्कुल सीधा इसके ऊपर ही है ना एल पॉइंट दिखा रहता है, यानी कि ये ज़ीरो होगा और ये फाइव होगा। अगर आपने इंट्रोडक्शन वीडियो देखा होगा तो आपको पता चल जाएगा। उसके बाद the coordinates of the point M, M देख लो कहाँ पर है, एम ये रहा, एम पे कौन कौन से है, माइनस थ्री है और कौन सा आ रहा है ये, एम पे माइनस थ्री आ रहा है और साथ में ज़ीरो आ रहा है, क्योंकि ये जो एम है ना, अ, अगर हम देखें इसमें कोऑर्डिनेट एम जो हमसे पूछा गया है, साथ में हमारा इसके ज़ीरो है। देखो अगर मैं इसको नीचे लेके आती हूँ तो ये ई पॉइंट आ जाता है, ठीक है, तो फिर माइनस थ्री और माइनस फाइव आ जाता है, तो ये ई पॉइंट बन जाता है, लेकिन सिर्फ हमें एम पूछा है, तो एम पे माइनस थ्री है और ये इसके साथ ज़ीरो है, क्योंकि ये एम पॉइंट जो है बिल्कुल ज़ीरो और माइनस थ्री है, यानी कि एक इधर और एक इधर, तभी ये एक ही लाइन पे बना हुआ है।
ठीक है? अगर आप ये सोचो कि ये एम इधर है और इसके साथ ये इधर जा रहा है तो आप देखो फिर ई पॉइंट आ जाएगा फिर वो तो है ना? ई पॉइंट हो जाएगा वो तो माइनस थ्री और माइनस फाइव जो हमने पहले लिखा भी था। लेकिन हमें सिर्फ़ एम देखना है, यहाँ से देखो और ये, इसी लाइन पे ये बना हुआ है तो ये माइनस थ्री और ज़ीरो है। इंट्रोडक्शन वीडियोज़ आप ज़रूर देख लीजिए, तभी आपको ईजिली अच्छे से समझ आ पाएगा। तो यहाँ पे हमारे जो चैप्टर है कंप्लीट हो जाता है। होपफुली आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो। वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thank you.